नमस्कार, मैं हूं साक्षी, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले अब एक नजर सुर्खियों पर। Bihar में एशिया के पहले Dolphin Research Center का हुआ उद्घाटन। Bihar बोर्ड इंटर रिजल्ट को लेकर सामने आया अपडेट। Bihar में 11 सीटों पर एमएलसी चुनाव के लिए आज से नॉमिनेशन शुरू। पवन सिंह ने भाजपा का टिकट लौटाने के बाद जेपी नड्डा से की मुलाकात। रोहित शर्मा को कप्तान बनाने को लेकर सौरव गांगुली ने बताई वजह। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Bihar में एशिया के पहले Dolphin Research Center का हुआ उद्घाटन। Bihar में एशिया के पहले Dolphin Research Center का उद्घाटन हुआ है। सीएम Nitish kumar ने पर्यावरण, वन और जलवायु विभाग की लगभग 100 करोड़ की परियोजनाओं का उद्घाटन किया और इसके साथ ही Bihar जलवायु सम्मेलन और प्रदर्शनी की भी शुरुआत की गई है। मुख्यमंत्री Bihar के लोगों को करोड़ों की सौगात दी है और 108 करोड़ 33 लाख की लागत से पार्क, इको टूरिज्म, भूजल संरक्षण और आधारभूत संरचना के विकास की 26 योजनाओं का शिलान्यास किया। विश्वविद्यालयों के खातों से राज्यपाल ने हटाई रोक। शिक्षा विभाग ने विश्वविद्यालय के कुलपति, रजिस्ट्रार और परीक्षा नियंत्रकों की बैठक बुलाई थी और इस बैठक में शामिल नहीं होने पर कुलपतियों आदि के वेतन पर रोक लगाई गई थी। वहीं राज्यपाल ने अब यूनिवर्सिटीज के खातों पर से रोक हटाने का फैसला लिया है। बैंकों की शाखों को इससे संबंधित आदेश राजभवन की ओर से जारी किया गया। Bihar के राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर के प्रधान सचिव रॉबर्ट एल चोंग्थू ने बैंक शाखों को पत्र लिखा और इसके साथ ही खाता को चालू करने का आदेश दिया है। इससे पहले शिक्षा विभाग ने बैंकों को विश्वविद्यालय के खाते को फ्रीज करने का आदेश दिया था। इस कारण विश्वविद्यालय के संचालन में परेशानी सामने आ रही थी। STET अभ्यर्थियों के लिए पांचवा dummy admit card जारी। Bihar विद्यालय परीक्षा समिति ने माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा यानी कि STET 2024 के अभ्यर्थियों के लिए पांचवा dummy admit card जारी कर दिया और इसे परीक्षार्थी वेबसाइट www.bsebstet2024.com पर लॉगिन कर विजिट करके डाउनलोड कर सकते हैं। 4 March से लेकर 8 March तक इसे डाउनलोड किया जा सकेगा। वहीं इसमें किसी भी तरह की त्रुटि होने पर आवेदक अपने user ID और password का प्रयोग कर इसमें सुधार कर सकते हैं। आपको बता दें कि 8 March तक की त्रुटि में सुधार संभव है और उसके बाद किसी भी प्रकार का सुधार नहीं किया जा सकेगा। वहीं 8 March तक की परीक्षा के शुल्क का भुगतान कर सकेंगे। Bihar में Holi से पहले शराब की तस्करी, पुलिस ने किया बरामद। Bihar में Holi से पहले शराब की तस्करी की जा रही है। दूसरे राज्यों से शराब को मंगवाया जा रहा है। इसी बीच मुजफ्फरपुर में उत्पाद विभाग की टीम ने अबियारपुर थाना क्षेत्र में गुप्त सूचना के आधार पर बड़ी कार्रवाई की है। पुलिस ने विदेशी शराब को जब्त किया है। जानकारी के अनुसार दिल्ली से गुवाहाटी जा रही एक कंटेनर से तकरीबन 200 कार्टन शराब बरामद हुआ और इसकी अनुमानित कीमत करीब 25 लाख से अधिक आंकी गई है। पुलिस ने चंडीगढ़ के निर्मित शराब को बरामद किया है। ट्रक को फिलहाल जब्त कर लिया गया है। पुलिस मामले की जांच में जुटी हुई है, साथ ही आगे की कार्रवाई कर रही है।
RSS प्रमुख Mohan bhagwat का बयान, हमारा लक्ष्य अभी दूर। RSS के प्रमुख Mohan bhagwat पटना पहुंचे थे और इस दौरान उन्होंने सांगठनिक कार्यों को किया। उन्होंने कहा है कि अनुकूल परिस्थितियों में विश्राम करने वाला व्यक्ति हार जाता है, वहीं गति बढ़ाकर काम करने वाले इंसान के हाथ में सफलता आती है। देश में माहौल अनुकूल है, लेकिन हमारा लक्ष्य अभी दूर है। इस समय अपनी गति को बढ़ाकर लक्ष्य को प्राप्त करना होगा। ये समय गति को बढ़ाने का है। मालूम हो कि लोकसभा चुनाव से पहले Mohan bhagwat के Bihar दौरे पर सभी की नजर टिकी हुई थी और संघ प्रमुख ने कहा है कि संघ के सेवक गमले के फूल नहीं है, बल्कि वन के पुष्प है। ये अपने पोषक तत्वों की खुद ही व्यवस्था करते हैं। Bihar में 11 सीटों पर एमएलसी चुनाव के लिए आज से नॉमिनेशन शुरू। Bihar में खाली 11 सीटों पर एमएलसी चुनाव के लिए आज से नॉमिनेशन शुरू हो गया। वहीं 21 मार्च को ये चुनाव होगा। आपको बता दें कि मुख्यमंत्री Nitish kumar, पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी, खालिद अनवर, प्रेमचंद्र मिश्रा, मंगल पांडे, संतोष कुमार सुमन, सैयद शहनवाज हुसैन आदि का कार्यकाल पूरा हो रहा है। दूसरी ओर संजय झा का भी कार्यकाल मई के महीने में पूरा हो रहा है। हालांकि वो राज्यसभा के लिए चुने गए हैं, लेकिन उनकी सीट खाली हो चुकी है। बताया जाता है कि मुख्यमंत्री Nitish kumar 5 मार्च को नॉमिनेशन कर सकते हैं। वहीं 11 मार्च को नॉमिनेशन का अंतिम दिन है। Bihar बोर्ड इंटर रिजल्ट को लेकर सामने आया अपडेट। Bihar बोर्ड के इंटर परीक्षा के रिजल्ट को लेकर अपडेट सामने आया है। 24 फरवरी से उत्तर पुस्तिकाओं का मूल्यांकन कार्य किया जा रहा था, जो अब पूरा हो चुका है। आपको बता दें कि मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार 20 मार्च तक परीक्षा का परिणाम जारी होने की संभावना है। वहीं उत्तर पुस्तिकाओं के मूल्यांकन कार्य के पूरा हो जाने के बाद टॉपर छात्रों का साक्षात्कार होगा। इस कार्य को 11 मार्च को किया जा सकता है। टॉपर छात्रों के साक्षात्कार के बाद रिजल्ट प्रकाशित होने पर अंतिम मुहर लगेगी। मालूम हो कि 13 लाख से अधिक छात्र और छात्राओं ने इंटर की परीक्षा दी थी। Bihar के मालदा आम के अफ्रीका में मांग। Bihar के मालदा आम की खाड़ी देशों समेत अफ्रीका में भी काफी अधिक मांग है। जानकारी के अनुसार पिछले साल की तुलना में इसकी इस बार दुगनी मांग है। इसे विदेशों में खूब पसंद किया जा रहा है। पिछले साल यहां के कंपनियों के प्रतिनिधि प्रयोग के तौर पर 110 टन दूधिया मालदा आम को कई देशों में भेजा गया था। विदेशियों ने मुजफ्फरपुर के आम को काफी अधिक पसंद किया था। वहीं आम के पेड़ में मंजरों को देखकर किसान खुश नजर आ रहे हैं। मंजर स्वस्थ होने के कारण उत्पादकता अच्छी होने की संभावना जताई गई है। आपको बता दें कि विदेशी कंपनियां बेतिया के जर्दा आम को भी खरीदेगी। पवन सिंह ने भाजपा का टिकट लौटाने के बाद जेपी नड्डा से की मुलाकात। भाजपा ने भोजपुरी एक्टर पवन सिंह को पश्चिम बंगाल के आसनसोल से लोकसभा का टिकट दिया था और इसके बाद एक्टर ने आसनसोल से चुनाव लड़ने से मना कर दिया था। उन्होंने शीर्ष नेतृत्व का आभार जताते हुए कहा था कि वो किसी कारण से आसनसोल से चुनाव नहीं लड़ पाएंगे। इसके बाद उन्होंने दिल्ली पहुंचकर भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा से मुलाकात की है। इस दौरान अभिनेता के साथ पश्चिम बंगाल के प्रभारी मंगल पांडे भी मौजूद रहे। बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष से मुलाकात के बाद पवन सिंह ने कहा कि आगे जो कुछ भी होगा वो अच्छा ही होगा। और उसके बाद चर्चा की जा रही है कि पवन सिंह भाजपा के टिकट से दूसरी सीट पर चुनाव लड़ सकते हैं।
Lalu Yadav ने रोहिणी आचार्य को राजनीति में किया लॉन्च। महागठबंधन की रैली में Lalu Yadav ने परिवारवाद को लेकर बयान दिया। उन्होंने एनडीए पर तंज कसते हुए रोहिणी आचार्य की खूब प्रशंसा की और इसके साथ ही लोगों से उनका परिचय कराया। राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव ने कहा है कि वो अपनी बेटी के द्वारा दी गई किडनी पर ही जीवित है। इनकी बेटी ने उन्हें जीवन दान दिया है। इसके बाद रोहिणी आचार्य की राजनीति में एंट्री की चर्चा की जा रही है। रोहिणी आचार्य के अलावा मीसा भारती की भी Lalu Yadav ने प्रशंसा की है। इन्होंने कहा है कि उन्होंने रैली में अपने भाइयों के साथ खूब मेहनत किया। तेजस्वी यादव को लेकर Lalu Yadav ने कहा है कि वो मेहनत कर रहे हैं, उन्हीं के प्रयास से महागठबंधन की सरकार में लोगों को सरकारी नौकरी मिली है। हम इनसे पूछते रहते थे कि सिपाहियों की बहाली हुई है या फिर नहीं हुई है। Bihar में 9 मार्च को अमित शाह की महारैली। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार Bihar में एनडीए की सरकार के गठन के बाद पहली बार केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह 9 मार्च को पटना आएंगे। वो यहां अनुमंडलीय मुख्यालय बाजार स्थित कृषि फॉर्म के मैदान में जनसभा को संबोधित करेंगे। वहीं इस रैली को लेकर भाजपा की ओर से तैयारी शुरू कर दी गई है। साथ ही सभी कमेटियों को रैली को मजबूत बनाने को लेकर उचित दिशा निर्देश दिए गए हैं। बताया जा रहा है कि इस रैली में लाखों की संख्या में लोगों को जुटाने के लिए भाजपा की ओर से तैयारी की जा रही है। इधर लोकसभा चुनाव को लेकर भी सभी पार्टियां एक्टिव है। राजद प्रवक्ता मृत्युंजय तिवारी का बयान, Lalu Yadav ने दिखाया आईना। राजद के प्रवक्ता मृत्युंजय तिवारी ने बयान दिया। उन्होंने कहा है कि Lalu Yadav ने हिंदू धर्म की बात करने वाले लोगों को आईना दिखाया है। उन्होंने पीएम नरेंद्र मोदी को लेकर कोई अभद्र टिप्पणी नहीं की है। Lalu Yadav ने वही कहा है लोग जिस बात को जानना चाहते हैं। पीएम नरेंद्र मोदी हिंदू धर्म की बात करते हैं, लेकिन वो सभी चीजों का पालन नहीं करते हैं, इस कारण सवाल खड़े होंगे। Lalu Yadav के द्वारा सामान्य और साधारण बातें कही गई है। मृत्युंजय तिवारी ने कहा है कि हिंदू धर्म की परंपरा और रीति रिवाजों की बातें Lalu Yadav ने की है। इन चीजों का हमें पालन करना चाहिए। इस पर भाजपा को मिर्ची लगी है, ये उचित नहीं है, इसे हम सही नहीं मानते हैं। Lalu Yadav के खिलाफ थाने में शिकायत दर्ज। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर टिप्पणी करने के बाद Lalu Yadav के खिलाफ थाने में शिकायत दर्ज कराई गई है। पटना के गांधी मैदान थाने में राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव और Bihar विधानसभा के नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव के खिलाफ शिकायत दर्ज हुई है। भाजपा के युवा प्रदेश प्रवक्ता कृष्णा सिंह उर्फ कल्लू ने थाने में शिकायत दर्ज कराई है। शिकायत में कहा गया है कि पीएम मोदी की मां को लेकर अभद्र टिप्पणी की गई है और इसके साथ ही हिंदू आस्था के खिलाफ टिप्पणी हुई है। उन्होंने 135 करोड़ देश की जनता को ठेस पहुंचाया है। शिकायतकर्ता ने लालू प्रसाद यादव और तेजस्वी यादव के खिलाफ कार्रवाई की मांग की है। उप मुख्यमंत्री विजय सिन्हा ने Lalu Yadav और तेजस्वी यादव पर बोला हमला। Bihar के उप मुख्यमंत्री विजय सिन्हा ने Lalu Yadav और तेजस्वी यादव पर हमला बोला। उन्होंने Lalu Yadav को जोकर बताया, जबकि तेजस्वी यादव को नौटंकीबाज कहा है। विजय सिन्हा ने कहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को पूरी दुनिया में सम्मान मिल रहा है और उनके खिलाफ की गई टिप्पणी जायज नहीं है। प्रधानमंत्री को तुम ताम से संबोधित करना जायज नहीं है। उन लोगों ने तुष्टिकरण की राजनीति की है और इसके साथ ही माई समीकरण का नाम लेकर लोगों के बीच उन्माद पैदा किया गया है। विजय सिन्हा ने तेजस्वी यादव को लेकर कहा है कि वो नौटंकी बाज है। नेता बनने की कोशिश में वो अभिनेता बन गए और उन्हें मालूम होना चाहिए कि अभिनेता बनने के लिए तप और साधना की जरूरत होती है। सौरव गांगुली ने भारतीय क्रिकेट टीम के कप्तान रोहित शर्मा की जमकर तारीफ की है। उन्होंने कहा है कि उनके अंदर प्रतिभा थी, इस कारण ही उन्हें टीम का कप्तान बनाया गया था। रोहित की कप्तानी में टीम इंडिया ने इंग्लैंड के खिलाफ खेली जा रही सीरीज को अपने नाम कर लिया है। मालूम हो कि रांची टेस्ट मैच में भारत ने इंग्लैंड को पांच विकेट से हराया। वहीं रोहित की कप्तानी में ही टीम इंडिया ने साल 2023 में विश्व कप में फाइनल तक का सफर तय किया था। और आपको बता दें कि विराट कोहली से टीम इंडिया की कप्तानी को छीन कर रोहित शर्मा के हाथों में देने के दौरान कई तरह के सवाल खड़े हुए थे। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत सारे लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है रंजीत मिश्रा, गोनर शर्मा, श्रीकांत कुमार शर्मा, सुकांत शंकर, अजय कुमार तिवारी, संघर्ष कुमार, मोहम्मद शकीर हुसैन, बाबूलाल मरांडी, रामनवमी मांझी, शदुल्ला पालवी, गोपाल कुमार, राजकिशोर महतो, नौशाद राजा, वरुण कुमार, वेद प्रकाश सिंह, अखिलेश सिंह। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का हमारा सवाल है, पीएम नरेंद्र मोदी के खिलाफ Lalu Yadav की टिप्पणी पर आपकी क्या राय है? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar की तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।